नमस्कार मैं हूँ निरश कुमार और आप देख रहे हैं मी मीडिया नियूज वक्त हो गया है आज के तायतरिन खबरों का वेशी नेता राहुल गांधी की भारत जोरो निया यात्रा और जन जागरन यात्रा की तैयारियों को लेकर राजथान के डुंगरपुर के पुर्व सांसद ने कारकरताओं की बैठक की जहां आज डुंगरपुर कॉंग्रेस की ओर से जिले भर में जन जागरन यात्रा निकाली जाएगी किसानों की MSP सहित विभिन मांगों के समर्थन में आज विपक्षी इंडी गटवंधन भी किसानों की मांगों को लेकर परदर्शन में धर्ना पर बैठेंगे परदान मंत्री नरेद मोदी आज साम चार वजे वीडियो कॉंफरेंसिंग के माध्यम से विक्सित भारत विक्सित मदपर्देश कारकरम को संबोधित करेंगे इस कारकरम के दौरान परदान मंत्री मदपर्देश में 17,500 करोड से अधिक की कई विकास पर्योजनाओं की आधार सिला रखेंगे और राष्ट को समर्पित करेंगे जहां आज सुबह हुए माता किचके स्वरी मंदिर में पूजा अर्चना के बाद मयूर भंजिले में विभिन कारकरमों का सिलान्याश और उद्गाटन करेंगी पर्धान मंत्री नरेंद मोदी और मौरिसस के पर्धान मंत्री परविंद्र जगरनाथ आज दोपहर एक वजे वीडियो कॉन्फेंसिंग के माध्यम से मौरिसस के आगा लेगा द्वीप में 6 सामुदाइक विकास परियोजनाओं के साथ-साथ नई हवाई पट्टी और सें इंतिजार कर रहा हूँ मंगर सीट से त्याग पत्र दे दिया था जिसके बार भोजपुरी एस्टार दिनेश लाल निरववा वहां से सांसद बने धार के दरभंगा जिले में रक्षा मंतरी राजनाज सिंग ने लोकसभा चुनाओ को लेकर जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि हम यहां तीसरे टर्म के साथ साथ चौथे टर्म की भी जीत की बात करने आये हैं वहीं उन्होंने परधान मंतरी नरेंद मोधी के नित्रितों की सराहना करते हुए एक एक करके कैंद सरकार की उपलबधियां गिनाई LG में दस लाग से अधिक लोगों के पानी के गलत बिल आने के मामले में मुखमंतरी अरविंद केजरिवाल को उपराजपाल वीके सकसेना ने जवाब दिया कहा कि जल वित्य सहरी विकास एवं योजना से सम्मंधित सभी विभाग केजरिवाल सीम के नियत्रन में है LG की कोई भूमिका नहीं है इस सम्मंध में LG के संग्यान में एक भी कागज का टुकरा नहीं लाया गया है LG ने आगे कहा कि आपको फैसला लेना है लें दूसरों पर दोस ना दें पानी का बिल माफ करना है तो सब ही 27 लाख उपभुकताओं का किया जाना चाहिए सिर्फ 10 लाख का ही क्यों जिन 17 लाख उपभुकताओं ने पानी का बिल जमा किया है उनका व्याज सहित वापस लोटाएं कता है कोट ने संदेश खाली मामले में भाजपा को कोलकता मैदान में धर्णा देने की परमिसन दे थी जिसके बाद कोलकता हाई कोट के परमिसन से महात्मा गांधी की पर्तिमा के नीचे 28 और आज 29 फरवरी को बीजेपी प्रोटेस्ट करेगी पियाई ने नोटिस जारी कर आज समाजवादी पार्टी के नेता अखलेस यादव को बतौर गबाह दिल्ली अस्थित कारियाले में पूश्ताच के लिए बुलाया है बता दें की केंद्रिय जाच अजनसी ने अखलेस यादव को CRPC की धारा 160 के तहस नोटिस जारी किया था अरखंड के जामतारा में एक बुरी घटना हुई जहां जामतारा कर्मा टांड के कल जहरिया के पास करीब दरजन भर लोगों के ट्रेन की चपेट में आने के कारण 12 लोगों की मौत हो गई है वहीं कई लोग घायल बताय जा रहे हैं ट्रेलवे पुलिस और अस्थानिय परसासन मौके पर पहुँच गई और राहत वचाव में जुट गई है वहीं माना जा रहा है कि मिर्तकों की संख्या और बढ़ सकती है जहां पहारों पर पहुँच कर उन्होंने अपने एक्स पर पोश्ट करते हुए लिखा मेरा अब तक की सबसे खुबसूरत अनुभव रहा जहां ये हमेशा याद रहेगा सच्चिन ने कहा कि उनके चारों और वादियों में बर्फ थी लेकिन लोगों द्वारा उनका खुबसूरती से स्वागत करने पर उनको उस थंड का एहसास नहीं हुआ आश्ट के सीमो को मुखमंत्री एकना सिंदे के जाली हस्ताक्षर और मोहर वाला ग्यापन मिला जिसके बाद सीमो ने मरीन लाइन्स पुलिस स्टेशन में सिकायत दजकर आई है ग्रांटेड कॉलेज के सहायक अध्यापक सरकार के खिलाफ विरोध परदर्शन कर रहे है उनका मांग है कि फिक्स वेतन पाने वाले कर्मचारियों की तरह ही उनका भी वेतन वरहाए जाए पराना परताफ सेना के अध्यक्स राजबर्धन सिंग परमार ने कहा है कि अजमेर अस्थित खाजा मौयनुदिन चिस्ती के दरगाह पहले हिंदू मंदिर था जिसे मुसल्मान अक्रांताओं ने ध्वस्त कर दिया परमार ने कहा है कि सिम मंदिर और अन्यमूर्तियों के अस्थान पर दरगाह बनाई गई है जहां दरगाह के दरवाजे पर अब भी स्वस्तिक बना हुआ है और स्वस्तिक हिंदूत्व का परतीक होता है जाव के सिम भगवंत मान ने पुलिस को दिये 110 हाइटेक वाहन वहीं नकोदर में किया 283 करोर के विकास कारियों का उगाटन PNLD के परदेश अधक्स नफे सिंग राठी हत्याकान मामले के आरोपित पुर्ग विदायक नरेश कौसिक बोले मुझे भी मिल रही है धमकी मेरा नाम गलत तरीके से लिया गया है मुझे भी माहौल में खत्रा लग रहा है पुलिस से सुरक्षा की मांग भी की है पुलिस को एक दिल्ली की नंबर के गारी की तलास करने से 30 लाख रुपए नकदी बरामद हुई विजगर के बालो जिले में एक अनोखी सादी देखने को मिली जहां 35 साल की उम्र में भी दुल्हा दुलहन मातर ढाई फिटका है इन दोनों की अनोखी सादी को देखने के लिए आस पास के लोगों की भीर उमर परी हिमाचल परदेश में राजसभा की एक सीट के लिए हुए मतदान के बाद राज में राजनेतिक हलचल तेज हो गई है और सुख्ष सरकार के खत्रे में आने की बात मानी जा रही है वहीं बिपक्ष द्वारा सुख्ष सरकार के खिलाफ और विश्वास परस्ता लाए जाने की भी बात चल रही है जहां मंतरी विक्रमादित्य के इस्तीफे के बाद अस्थिती ये हो गई है कि हिमाचल परदेश के सियम सुख्विंदर सिंग सुख्ष के इस्तीफे को लेकर भी चर्चा गर्माने लगी है आयो के निर्देश पर सुल्तानपुर जिलाधिकारी कृतिका जोत्सना द्वारा लोगसवह समान निर्वाचन 2024 के द्रिष्टिगत स्विप योजना अंतरगत कलक्ट्रेट परिसर से मतदाता जागरुकता रेली को हरी जंडी दिखा कर रवाना किया गया तो मैं देख पा रहा हूँ का आप में से बहुत सारी लोगोंने नियूज को लाइक किया है और कमेट भी किया है लेकिन अभी भी कुछ लोग बाकी है जिन्होंने नियूज को लाइक और कमेट नहीं किया है उनसे भी आग रहा है कि प्लीज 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 वे भी नियू झाल